दोस्तों आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने चैनल पे। मैं रोहित आप सभी के साथ। मुझे उम्मीद है आप सभी लोग अच्छे होंगे। अगर आपने अभी तक हमारे टेलीग्राम चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो टेलीग्राम चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए, काफ़ी कुछ आप मिस कर देते हो। लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया है कि भाई ऊपर के लेवल से अगर आप देखोगे तो कंटिन्यू आपको देखिए यहाँ पे सेलिंग आपको दिखाई दे रही है। अब ऊपर के लेवल से देखिए मैंने आपको काफ़ी बार डाटा भी बताया है कि भाई एफ आई एस कंटिन्यू ऊपर की साइड सेलिंग करते हुए दिखाई दे रहे हैं। और यहाँ पे अगर आप एक पैटर्न भी देखोगे तो यहाँ पे एक पैटर्न मैंने आपको कल के दिन लगाया था, जो कि देखिए इस टाइप का देखिए पैटर्न बनते हुए दिखाई दे रहा था। और यहाँ पे अगर आप मार्केट में देखोगे तो कल मैंने आपको समझाया भी था और बताया भी था कि मार्केट देखिए अगर इस जगह सैंतीस हज़ार दो सौ के नीचे जाता है तो हम इस जगह देखिए नीचे सेलिंग कर सकते हैं, यानी मार्केट में अगर नीचे की साइड जाता है तो हम सेलिंग कर सकते हैं। लेकिन उसी जगह अगर आप देखोगे तो मार्केट काफ़ी ज़्यादा उम्मीद से काफ़ी ज़्यादा देखिए कमज़ोर ओपनिंग आपको देते हुए दिखाई दिया, जो कि देखिए आपको यहाँ पे दिखाई देगा कि बाज़ार में देखिए जी इतना बड़ा गैप आपको दिखाई दे रहा है। अगर मैं इस गैप की बात करूँ तो इस गैप की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे जो पूरा जो गैप था वो 600 पॉइंटों के आसपास गैप था, यानी मार्केट में अगर मैं बात करूँ काफ़ी बड़ी गिरावट आपको यहाँ पे देखने को मिल रही थी। अब देखिए यहाँ पे लॉजिक क्या है कि जब गिरावट हुई और उसके बाद देखिए जो आपका फर्स्ट कैंडल था, फर्स्ट कैंडल आपका ऊपर की साइड ओपन हुआ, लेकिन क्लोजिंग भी इसने नीचे की साइड दी, यानी हम बात करें तो क्लोजिंग भी इसने देखिए माइनस में इस जगह देते हुए दिखाई दिया। और जो हमारा साइकोलॉजी लेवल था, यानी हमारा देखिए सैंतीस हज़ार का साइकोलॉजी लेवल था, बाज़ार उसको भी नीचे की साइड तोड़ते हुए दिखाई दिया, जो कि कहीं ना कहीं एक अच्छा खासा बेरिश आपको देखने को मिला। अब इस जगह देखिए दो चीज़ें आपको बिल्कुल समझना है कि एक मार्केट तो देखिए इस जगह सपोर्ट लेते हुए दिखाई दे रहा था, जो कि मार्केट ने देखिए कंटिन्यू सपोर्ट लिया था। जब मार्केट आपका देखिए यहाँ पे सत्रह और अठारह तारीख को कंटिन्यू गिरा था और देखिए बाईस तारीख को भी आपका मार्केट गिरा था, लेकिन यहाँ पे क्या अच्छी बात थी कि मार्केट ने इस लेवल को देखिए होल्ड किया था, दोनों दिन देखिए होल्ड किया था। तेईस तारीख को भी इस जगह होल्ड किया था और फिर चौबीस तारीख को आपके बाज़ार एक ऊपर की साइड गया था, जो कि मैंने आपको बताया था कि भाई इस जगह आपको सेलिंग करना है। इस जगह भी हमने काफ़ी अच्छा पैसा बनाया था, क्योंकि इस जगह जो मैंने आपको टेलीग्राम पे दिया था वो पीई बाइंग करने के लिए दिया था, ठीक है, उस जगह आपने देखा। अब आज के दिन देखिए क्या हुआ है कि मार्केट ने इस लेवल को भी काफ़ी अच्छे तरीके से नीचे की साइड तोड़ा है, जो कि कहीं ना कहीं देखिए यहाँ पे छत्तीस हज़ार छः सौ का देखिए यहाँ पे लेवल आपका निकल के आता है। तो इस लेवल को तोड़ने के बाद देखिए अगर आप यहाँ पे देखोगे तो एक पैटर्न बनते हुए दिखाई दिया, जो कि आपको देखिए यहाँ पे दिखाई दे रहा है लोअर लो।
यानी अगर अब मैं बात करूं हर हाई के बाद देखिए एक लो बनते हुए दिखाई दे रहा था इस जगह, जो कि मार्केट कंटिन्यू कर रहा था। यानी अगर मैं बात करूं तो जब भी मार्केट ऊपर की साइड जाता हुआ दिखाई दे रहा था वहां से आपको सप्लाई देखने को मिलती थी और मार्केट देखिए कंटिन्यू आपको नीचे की साइड दिखाई दे रहा था। अब मार्केट ने देखिए इंपॉर्टेंट लेवल को तोड़े। सबसे पहले इंपॉर्टेंट लेवल क्या था कि भाई ऊपर का लेवल इसने तोड़ा, चलिए मान लीजिए सैंतीस हज़ार का लेवल तोड़ा, लेकिन सैंतीस हज़ार का लेवल तोड़ने के बाद भी अगर आप देखोगे तो यहाँ पे छत्तीस हज़ार का भी लेवल इस जगह तोड़ते हुए दिखाई दे रहा है, जो कि कहीं ना कहीं काफ़ी बड़ा बेरिश पॉइंट है। क्योंकि मार्केट में एक ही दिन के अंदर अगर मैं बात करूं तो दो लेवलों को तोड़ते हुए दिखाई दिया और एक हज़ार पॉइंटों से ज़्यादा गिरावट आपको देखने को मिली। अब मानते हैं कि भाई एक इसमें देखिए ऊपर का आप जो रजिस्टेंस बनते हुए दिखाई दे रहा है वो रजिस्टेंस हम मानते हैं कि छत्तीस हज़ार का एक रजिस्टेंस है। अगर बाज़ार इसको पार करेगा जब भी हम कहीं ना कहीं ये कह सकते हैं कि भाई मार्केट इस जगह से एक तेज़ी दिखा सकता है, लेकिन वरना तेज़ी नहीं दिखा सकता है। क्योंकि अब जो हमारा रजिस्टेंस इस जगह देखिए सपोर्ट इस जगह था सैंतीस हज़ार का, अब वो हमारा रजिस्टेंस बनते हुए दिखाई देगा इस जगह छत्तीस हज़ार का। क्योंकि अब मार्केट ने जो क्लोजिंग दी है वो यहाँ पे देखिए पैंतीस हज़ार नौ सौ पचास रुपये के आसपास की क्लोजिंग दी है। देखिए मार्केट में इस जगह से दो चीज़ें हमको बिल्कुल अच्छे तरीके से समझ में आने लगा है कि एक तो मार्केट में देखिए जो आपका देखिए इस जगह सपोर्ट ले रहा था मार्केट, यानी अगर मैं बात करूँ इस जगह छत्तीस हज़ार चार सौ के आसपास का ये हमारा एक रजिस्टेंस बनते हुए दिखाई देगा। और नीचे की साइड अगर मैं बात करूँ तो नीचे की साइड का कहीं ना कहीं अब जो इसमें देखिए एक और रजिस्टेंस बनते हुए दिखाई देता है वो इस जगह छत्तीस हज़ार का, क्योंकि मार्केट ने एक ही दिन के अंदर इन दोनों लेवलों को तोड़ते हुए दिखाई दिए हैं। और नीचे का इसमें जो सपोर्ट बन के आता है वो देखिए पैंतीस हज़ार आठ सौ का इसमें सपोर्ट बनते हुए दिखाई देता है। चलिए देख लेते हैं एक बार बड़े चार्ट पर। तो देखिए अब मैंने आप सभी के लिए और बड़ा चार्ट ओपन किया है, टू आवर्स का चार्ट ओपन किया है। अब यहाँ पे देखिए दो चीज़ें मैं आपको समझाना चाहूँगा। इतनी बड़ी गिरावट आपके बाज़ार में देखने को मिली, अगर बाज़ार में इस गिरावट के चलते एक आपको बाउंस बैक देखने को मिलता है, यानी आपका बाज़ार इस जगह से बाउंस बैक करता है और बाज़ार आपका इस लेवल पे ओपन होता है, जो कि कहीं ना कहीं इस जगह छत्तीस हज़ार पाँच सौ के समथिंग अगर बाज़ार ओपन होता है तो हम इस जगह बिल्कुल सीई बाइंग नहीं करेंगे। मैंने आपसे क्या बोला, बिल्कुल सीई बाइंग नहीं करेंगे। इस जगह हम बाइंग करेंगे, पीई बाइंग करके हम चलेंगे अगर बाज़ार ऊपर की साइड ओपन होता है तो। बस कंडीशन हमारा जो है कि जो आपका देखिए छत्तीस हज़ार पाँच सौ है उसके ऊपर बाज़ार क्लोज नहीं होना चाहिए, यानी ओपनिंग आपकी नीचे की साइड हो लेकिन क्लोजिंग आपके ऊपर की साइड नहीं होना चाहिए। उस टाइम में मार्केट फिर से बेरिश हो सकता है। फिर इस जगह हम जो शॉर्ट करेंगे वो छत्तीस हज़ार तीन सौ का हमारा पहला टारगेट होगा, छत्तीस हज़ार दो सौ का हमारा दूसरा टारगेट होगा और छत्तीस हज़ार का हमारा तीसरा टारगेट आपको देखने को मिलेगा। यानी इस जगह 500 पॉइंटों के लिए हम इस जगह सेलिंग कर सकते हैं। देखिए होता है क्या है कि मार्केट में देखिए एक अच्छी तेज़ी के साथ अगर ओपनिंग आपको देखने को मिलती है, जैसे कि अगर मैं एग्जाम्पल के बारे में बात करूँ तो यहाँ पे देखिए मार्केट में एक बड़ी गिरावट आपको देखने को मिली थी इस जगह कंटिन्यू, फिर उसके दूसरे दिन अगर आप देखोगे तो मार्केट में एक अच्छी तेज़ी आपको देखने को मिली थी। इस तेज़ी में देखिए बाजार में देखिए कंटिन्यू आपको सप्लाई देखने को मिली। इस जगह देखिए मैं जूम करके आपको दिखाना चाहूँगा, इस जगह देखिए, इसलिए देखिए आपको फंसना नहीं है। जब बाजार में गिरावट देखने को मिली थी, कंटिन्यू बाजार देखिए नीचे की साइड आया, दूसरे दिन एक अच्छी तेज़ी देखने को मिली, बाजार ऊपर गया था, लेकिन फिर वहाँ से आपको फिर से बाजार आपका नीचे आते हुए दिखाई दिया। तो इन चीज़ों को आपको समझना है। अब देखिए सपोर्ट कहाँ पे है, इसमें सपोर्ट की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे देखिए इस चार्ट को और बड़ा करना चाहूँगा क्योंकि जो टाइम फ्रेम है वो काफ़ी बड़ी गिरावट आपको देखने को मिली थी। अब देखिए आपका जो बाजार है, और हमारे टेलीग्राम चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो टेलीग्राम चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। काफ़ी अच्छे कॉल इस जगह दिए जाते हैं, लॉजिक के साथ कॉल आपको दिए जाते हैं कि भाई लॉजिक होना चाहिए, ठीक है। इस जगह अगर आप देखोगे बढ़िया प्रॉफिट आपको दिखाई दे रहा है और जो हमारे पोजिशनल कॉल है उसमें भी एक अच्छा प्रॉफिट दिखाई दे रहा है। अगर आपको हमारे पेड ग्रुप में ज्वाइन होना है तो हमारे लिंक से अकाउंट ओपन कीजिए, Angel, Zerodha, Upstox, Alice Blue, I I F L या फायर के साथ, और ज्वाइन हो जाइए हमारे पेड ग्रुप। और किस कंडीशन में दिखा सकता है उसको अपन समझ लेते हैं। अगर बाजार में देखिए जो क्लोजिंग आपको देखने को मिली वो किस प्राइस पे देखने को मिली, पैंतीस हज़ार नौ सौ पचास रुपये पे देखने को मिली। अगर बाजार में देखिए ओपनिंग के बाद अगर ये पैंतीस हज़ार नौ सौ के लेवल को नीचे की साइड तोड़ देता है तो उस जगह देखिए हम इस जगह पीई बाइंग करके चल सकते हैं और जिसमें हमारा टारगेट होगा। लेकिन कंडीशन सबसे पहले आप समझ लीजिए कि कंडीशन में आपका देखिए जो पैंतीस हज़ार नौ सौ का लेवल है, ओपनिंग ज़रूर ऊपर दे लेकिन क्लोजिंग आपकी नीचे की साइड होना चाहिए, जब भी हम इस जगह शॉर्ट कर सकते हैं। इसमें हमारा टारगेट क्या होगा कि भाई पैंतीस हज़ार आठ सौ का पहला टारगेट देखने को मिलेगा। दूसरे टारगेट की अगर मैं बात करूँ पैंतीस हज़ार छः सौ का आपका दूसरा टारगेट, और तीसरे टारगेट और लास्ट टारगेट की अगर मैं बात करूँ तो पैंतीस हज़ार पाँच सौ के आसपास की आपको यहाँ पर टारगेट देखने को मिलेगा। यानी अगर मैं बात करूँ तो 400 पॉइंटों के आसपास आपको टारगेट देखने को मिल सकता है। मैंने आप सभी के सामने वन डे का चार्ट ओपन किया। वन डे के चार्ट पे अगर आप देखोगे तो यहाँ पे देखिए काफ़ी बड़े लेवल आपको देखने को मिल जाते हैं। सबसे पहले तो देखिए ये हमने काफ़ी समय पहले इस जगह सपोर्ट बनाया था। अगर मैं इस सपोर्ट की बात करूँ तो इस सपोर्ट का देखिए जो हमने काम लिया था वो जून जुलाई अगस्त के आसपास देखिए इस जगह सपोर्ट लिया था, और सितंबर में भी देखिए एक सपोर्ट का इस जगह हमने काफ़ी अच्छा बेनिफिट उठाया था।
अब देखिए कहीं ना कहीं बाज़ार इस जगह अगर आप देखोगे तो बाज़ार में जो आप सपोर्ट निकल के आता है वो पैंतीस हज़ार के आसपास का निकल के आता है। यानी अगर मैं करंट प्राइस से बात करूँ तो अभी देखिए यहाँ पे बाज़ार में हज़ार पॉइंटों के आसपास की गिरावट आपको देखने को मिल सकती है। और जो सही बाइंग करने का तरीका होगा वो पैंतीस हज़ार के आसपास का होगा, क्योंकि पैंतीस हज़ार के आसपास हम इस जगह सीई बाइंग कर सकते हैं। यानी अगर मैं बात करूँ तो अगर बाज़ार में हज़ार पॉइंटों के आसपास की और गिरावट आपको देखने को मिलती है तो उस जगह हम कंफर्ट रहेंगे इस जगह सीई बाइंग करने के लिए। तो इस जगह देखिए हम सीई बाइंग करते हैं तो हमारे टारगेट क्या देखने को मिल सकते हैं। सबसे पहला आपका टारगेट होगा इस जगह पैंतीस हज़ार दो सौ के समथिंग का। दूसरा टारगेट अगर मैं बात करूँ पैंतीस हज़ार तीन सौ के समथिंग का, और तीसरे टारगेट की अगर मैं बात करूँ पैंतीस हज़ार चार सौ पचास के समथिंग का। यानी अगर मैं बात करूँ करंट प्राइस से तो आपको इस जगह से जो आपको टारगेट देखने को मिलेंगे वो चार सौ पचास पॉइंटों के आसपास के देखने को मिलेंगे। अब इस जगह बाइंग कैसे करना है उसको आप समझ लीजिए कि अगर आपको बाजार देखिए पैंतीस हज़ार के समथिंग मिलता है, यहाँ पे कंसोलेट करता है, कंसोलेट करने के बाद देखिए यहाँ पे फिर एक ब्रेकआउट देता है, तो यहाँ पे हम बाइंग कर सकते हैं। मार्केट में देखिए सीधे लेवल को देखिए इस जगह तोड़ता है तो उस जगह हम बाइंग नहीं करेंगे। इस तरीके से अगर मिलता है तो हम बाइंग करने के लिए तैयार हैं, क्योंकि यहाँ पे देखिए हमारा जो रिस्क है फिर छोटा सा रिस्क हमको देखने को मिलेगा और जो बाज़ार में लोग बड़ा लॉस करते हैं वो लॉस हमको नहीं देखने को मिलेगा। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। आपको टारगेट पता होना चाहिए, आपको लेवल पता होना चाहिए कि अगर इतनी गिरावट आ जाती है तो उसके लिए हमको तैयार रहना चाहिए। जय हिंद, वंदे मातरम।